जी हाँ दोस्तों, आज का video बहुत ही खास होने वाला है। आप अपने मोबाइल में यानी कि आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में photoshop को खोल सकते हैं, यानी कि photoshop की जितने भी फाइल हैं उसको खोलने के साथ साथ आप उसमें आप एडिटिंग भी कर सकते हैं। अगर आप उसमें कुछ चेंजेस करना चाहते हैं या कुछ बनाना भी चाहते हैं नया, तो बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो सिंपल आपको अपने मोबाइल में आ जाना है और अपना गूगल क्रोम ओपन कर लेंगे और आपको टाइप कर लेना है। आपको इस तरीके से टाइप कर लेना है और पहला लिंक आपको ओपन होगा उस पर आपको टच कर लेना है। सर्च करने के बाद इसका वेबसाइट आपका आपके सामने में खुल जाएगा। उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे थ्री डॉट पे आपको टच कर लेना है। टच कर लेने के बाद नीचे करेंगे और इसको हम डेस्कटॉप मोड पे जो है सेलेक्ट कर लेंगे। तो ये स्क्रीन हमें डेस्कटॉप मोड में देखने को मिल जाएगा। और मैं फाइल जो है यहाँ पे खोल करके आपको दिखाने वाला हूँ। आप देखेंगे लेफ्ट साइड में कुछ ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। अगर आपने इस जगहों पे आपने सेव करके रखा हुआ है फाइल को तो लॉगिन करके यहाँ से डायरेक्ट आप ले सकते हैं। साथ के साथ यहाँ पे आप नया प्रोजेक्ट बना सकते हैं जो हम photoshop में बना सकते हैं, वो यहाँ पर भी हम बना सकते हैं। एकदम सेम टू सेम आप photoshop की तरह ही इसको यूज कर सकते हैं अपने मोबाइल में। या बाय डिफॉल्ट इसमें कुछ टेम्पलेट पड़े हुए हैं पीएसडी फाइल का, तो यहाँ से डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ओपन फॉर्म कंप्यूटर करने वाला हूँ, यानी कि मैं अपने मोबाइल से ही फाइल को ब्राउज करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं टच करूंगा, टच करने के बाद यहाँ पे फाइल पे क्लिक करूंगा और उसके बाद जहां पर भी आपने फाइल रखा हुआ है अपने मोबाइल में उस जगह को आप जो है ब्राउज कर लेंगे। तो मैं डाउनलोड फाइल में रखा हुआ है, मैंने सेलेक्ट कर लिया और पीएलपी फाइल में मेरा फाइल पड़ा हुआ है। तो यहाँ पे आपको जो आइकन दिखेगा वो सिंपली इमेज की तरह ही दिखेगा और आगे में आप देखेंगे डॉट पीएसडी लगा हुआ है, यानी कि ये पीएसडी फाइल ही है, ऐसा नहीं कि मैं कोई इमेज खोल रहा हूँ। तो यहाँ पे आप जैसे टच करेंगे उसके बाद यहाँ पे नीचे में आपको सेलेक्ट का एक ऑप्शन और मिल जाएगा, इसको सेलेक्ट करेंगे, लोडिंग होना चालू हो जाएगा। थोड़ा यहाँ आपको खास ध्यान रखना है कि आपके इंटरनेट का थोड़ा स्पीड अच्छा होना चाहिए ताकि फाइल सब अपलोड होने में टाइम ना लगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है पहले से कुछ बनाया हुआ था, ये ब्लैंक है। तो यहाँ पे आप साइड में देखेंगे कि आपको बहुत सारे ऑप्शंस इसमें हाइड किए हुए हैं। इसको ओपन करेंगे तो देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है येलो कलर का शैडो आपको आ गया। इसको हाइड करेंगे तो देखेंगे ये हट चुका है। व्हाइट टेम्पलेट आपको देखेंगे लगा हुआ है, व्हाइट टेम्पलेट हट जाएगा। इस तरीके से आप इसका कलर चेंज करना चाहें, जितना हम photoshop में कर पाते हैं वो सारे जो है फीचर्स इसमें हम यूज कर सकते हैं, यानी कि जितने भी फंक्शन है photoshop के वो आपको साइड में दिख रहे होंगे। देख सकते हैं बहुत ही आसानी से सारे कंट्रोल्स आप कर सकते हैं। इसमें मुझे अगर कुछ लिखना है तो सिंपल आपको जैसे photoshop में टी टाइप करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा आइकन टी, तो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं जो भी आपको लिखना है। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, इसको ऑल सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, साइज को बड़ा कर लेंगे। आ, बड़ा होने के बाद इसको हम डन करेंगे। तो देख सकते हैं जिस तरीके का भी आपको रखना है, स्ट्रॉन्ग में रखना है, हार्ड में रखना है, स्मूथ रखना है, तो जैसा भी आपको रखना है अपने अकॉर्डिंग यहाँ रख सकते हैं। तो इसमें आप देखेंगे तो यहाँ पे आप अगर बोल्ड वगैरह करना है आपको वर्ड को तो यहाँ से बोल्ड पे सेलेक्ट करके बोल्ड भी कर सकते हैं आप। उसके बाद अगर इसको हमें रूट वगैरह करना है, यानी कि मूव टूल, इस पे सेलेक्ट करेंगे, ट्रांसफॉर्म कंट्रोल मिलेगा, इस पे जैसे ही टच करेंगे तो इस पे आप देख सकते हैं ये रूट के लिए तैयार हो गया है।
तो जैसा कि देख सकते हैं, इसे हम जिस साइड भी रूट करना चाहते हैं उस साइड कर सकते हैं। इसको पकड़ के बड़ा छोटा भी कर सकते हैं इस तरीके से, जैसे हम अपने मोबाइल में कर पाते हैं कर सकते हैं। इस तरीके से मैंने इसको जो है बड़ा कर लिया है, इसको डन कर लेंगे। अगर आपको कलर चेंज करना है तो इसका जो वर्ड है वो पहले सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे आपको कलर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पे कलर पे जाएंगे, जो भी आपको कलर रखना है वो कलर यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे और देन यहाँ पे हम ओके कर लेंगे। तो आप देखेंगे कि हमारा कलर यहाँ पे ब्लैक से रेड हो गया है, ठीक है। अगर आप इसमें दूसरा कोई टेक्स्ट और ऐड करना चाहते हैं तो और भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे टी को सेलेक्ट करेंगे, टाइप यहाँ पे करेंगे, फिर यहाँ पे हम जो है क्लिक कर लेंगे जहां से भी हमें आपको लिखना है। उसके बाद जो भी आपको टाइप करना है वो यहाँ पे टाइप कर लेंगे। तो मैं चलिए कर लेता हूँ। ठीक है, इसमें अगर कोई कलर चेंज करना है तो वो कलर आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। इसको बोल्ड वगैरह करना है तो बोल्ड भी कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे इसको मूव करना है तो क्या करना है, आपको मूव टूल को सेलेक्ट करना है और इसको हम जहां पर भी इसको एडजस्ट करना चाहें कर सकते हैं। तो इस तरीके से आ गया। बोल्ड करना है इसके लेटर को, यहाँ सभी को सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे हमें बोल्ड वाले पे टच कर लेंगे। जैसे बोल्ड पे टच करेंगे इस तरीके से आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। जो भी आपको फॉन्ट चाहिए होगा यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं। इसमें मान लीजिए मुझे हिंदी चाहिए तो यहाँ पे हिंदी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसको मूवमेंट करना है तो इस तरीके से इसको भी हम मूव कर लेंगे। आपको जितने पे अच्छा लगता है उस हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। अगर और कुछ आपको यहाँ पे लिखना है तो और भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए हम एक वर्ड और ले लेते हैं। इसको फिर यहाँ पे टेक्स्ट पे टच करेंगे। इसके बाद जो भी आपको लिखना है लिख लेंगे यहाँ पे। तो चलिए मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, ठीक है। मूव टूल सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से ऊपर में आपको मूव टूल मिल जाएगा। अगर आप photoshop यूज किए होंगे तो आपको पता चल रहा होगा कि photoshop में क्या फंक्शंस होते हैं, वो इस तरीके से आप इसमें यूज कर सकते हैं। तो इसका कलर अगर आपको चेंज करना है तो वही सिम कर लेना है, डबल यहाँ पे टच करेंगे, यहाँ पे इसका जो है कलर हम यहाँ पे व्हाइट कर लेते हैं, तो हम डन कर लेंगे। अगर आपके पास कभी भी पीएसडी फाइल आता है और अगर आप कंप्यूटर या लैपटॉप नहीं है तो अपने मोबाइल से भी photoshop का फाइल ओपन कर सकते हैं और इस तरीके से जो है आप कुछ भी बना सकते हैं। अगर आपको यूट्यूब के लिए थंबनेल बनाना है तो थंबनेल भी बना सकते हैं। अगर आपको ये फाइल चाहिए तो हमारे टेलीग्राम वहां से आपको ये फाइल मिल जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी जानकारी आपके लिए काफी हेल्पफुल रही होगी। अगर इस तरीके की video की अपडेट आपको चाहिए तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरीके की video आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन में मिल सके।